अगर आप चाहते हैं कि आपको आपके घर पर कंटेनर्स में लगाए हुए टमाटर के पौधों से भर भर के लाल टमाटर मिलें और लगातार सप्लाई मिलती रहे तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसमें मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ टमाटर के प्लांट की केयर कैसे करें। इन बड़े ग्रो बैग्स में मैंने टमाटर के प्लांट्स लगाए हुए हैं। इनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो गई है। इनके लीव्स इतने बड़े बड़े हो गए हैं कि नीचे से गमले की मिट्टी भी दिखाई नहीं दे रही है। तो ऐसे में इसकी जड़ों में सूरज की रोशनी बहुत कम पहुंच रही है। आपको ये नीचे का पोर्शन क्लियर रखना है। तो आप ये इसकी नीचे जो पत्ते हैं वो काटते रहिए। इन टहनियों या पत्तों को काटने के लिए हमेशा किसी शार्प नाइफ का इस्तेमाल करिए, क्योंकि अगर आप हाथ से इसको काटने की या तोड़ने की कोशिश करेंगे तो इसके जो स्टेम हैं वो डैमेज हो जाते हैं। मैंने सारे के सारे बड़े-बड़े पत्ते हटा दिए हैं। तो अब आप देखिए ये नीचे से सारा एरिया क्लियर हो गया है। इसकी मिट्टी को अब धूप मिलेगी बड़े आराम से और इसमें कोई भी फंगस वगैरह के रोग नहीं लगेंगे। पानी देंगे तो तब भी इस मिट्टी को हवा लगेगी और मिट्टी जल्दी सूखेगी, जिससे कि इसके तने के गलने का खतरा भी टल जाता है। ये आपने पत्तों के साथ साथ ये नीचे जो इस तरह से कोई ब्रांचेस निकलती हैं, आपने इनको भी हटाते रहना है। नीचे वाले पोर्शन में कोई भी ब्रांच नहीं निकलनी चाहिए। मैंने वैसे इन प्लांट्स में से नीचे वाली ब्रांचेस में पहले निकाल चुकी हूँ, लेकिन इसमें ये एक ब्रांच बच गई थी। हम कैंची की मदद से इसको भी हटा लेंगे। ये आपका एक नया पौधा है, इसको हम अभी साइड पे रख लेते हैं। तो इसकी प्रूनिंग करने के बाद अब आपने इसकी स्टेकिंग करनी है। टमाटर के पौधों की स्टेकिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे आप ये देखिए, एक टमाटर का पौधा ये इस तरफ गिरने लगा है। इसके लीव्स काफ़ी हैवी हो गए थे, ये प्लांट हैवी हो गया था, तो ये एक तरफ गिरने लगा है। सो टमाटर के प्लांट्स अगर आपको सीधे खड़े नज़र भी आते हैं तो जब इन पर फ्रूटिंग आएगी, टमाटर आएंगे, तब ये और हैवी हो जाएंगे और आपके प्लांट ज़रा सी हवा से या बारिश से गिर जाएंगे। तो इसलिए इसमें स्टेकिंग ज़रूर करिए। तो आप कोई भी इस तरह से स्टिक लेकर, कोई बांस की ये बैम्बू स्टिक्स ये मिल जाती हैं, ये बेस्ट रहती हैं, ये जल्दी गलती नहीं है, इसमें इससे फंगस वगैरह का खतरा भी नहीं रहता। जिस तरफ ये झुका हुआ है उस तरफ हम इस स्टिक को लगा देंगे, इसकी जड़ से थोड़ा दूर। तो अब ये पौधा बिल्कुल सीधा खड़ा हो गया है। इसको, इसके स्टेम को आप किसी डोरी की मदद से बांध दें। नायलॉन की डोरी या कोई प्लास्टिक या इस तरह से तीखी चीज़ का इस्तेमाल ना करें। तो इसके लिए जो जूट की रस्सियाँ आती हैं पतली वाली, पंजाब में हम उसको सेबा बोलते हैं, तो वो बेस्ट रहती हैं, या आप सिंपल कोई मोटा धागा भी ले सकते हैं। नेक्स्ट टिप है कि आपने इसमें खरपतवार नहीं होने देना। जो भी इस तरह से जड़ी बूटियाँ इसमें उगती हैं, आप उनको निकालते रहिए। इसकी मिट्टी को आप सूखने मत दीजिए। अब ये क्योंकि ये मिट्टी नज़र ही नहीं आ रही थी तो इससे पता नहीं चल रहा था कि ये कितनी सूखी है या गीली है। तो अब ये बिल्कुल साफ़ नज़र आने लगी हैं। तो अब इसमें मैं पानी डालूंगी। तो मिट्टी को आपने मॉइस्ट रखना है, लेकिन बहुत ज़्यादा सौगी नहीं रखना, पानी जमा नहीं होना चाहिए। ड्रेनेज होल आपके ग्रो बैग्स या गमले की या कंटेनर की प्रॉपर काम करती होनी चाहिए। नेक्स्ट जो केयर आपने करनी है वो है कि ये देखिए इसकी रूट्स एक्सपोज हो गई हैं। Tamatar ke plants पर ये जितने भी ब्रीक बहुत सॉफ्ट से रोएं आपको नज़र आते हैं, इन सबसे रूट्स निकलती हैं। Tamatar की पौध को ट्रांसप्लांट करते समय ही आप कोशिश करें कि इसको डीप लगाएं और उसके बाद भी आप इसमें मिट्टी थोड़ी बहुत डालते रहिए, खाद वाली मिट्टी। जब इस पर फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाए तब आप इसमें कोई भी कंपोस्ट ज़रूर मिला लें। कोई भी कंपोस्ट आप यूज़ कर सकते हैं। इसको रोगों से बचाने के लिए आप रेगुलर इस पर नीम ऑयल वगैरह का स्प्रे करते रहिए। मैं घर पर ये Tamatar उगाती हूँ और ऑर्गेनिक, क्योंकि घर पर हम बहुत ज़्यादा मेहनत करके ये सब्जियाँ उगाते हैं तो केमिकल के इस्तेमाल से बचना चाहिए। मैं अपनी सब्जियों पर कोई भी केमिकल का इस्तेमाल नहीं करती हूँ और ना ही कोई केमिकल खाद इसमें डालती हूँ। फिर भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स मुझे मिलते हैं और उसके लिए मैं इन ग्रो बैग्स को भरती हूँ अलग तरीके से, मुझे बार-बार खाद डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसको कैसे भरती हूँ इसका वीडियो भी मैंने बनाया है, आई बटन पर लिंक भी दे दूंगी, आप वहाँ से ज़रूर देखिएगा। Tamatar पिछले साल मैंने लगाए थे, बहुत बढ़िया रिजल्ट्स मुझे मिले थे, बहुत ज़्यादा हार्वेस्टिंग। उसके वीडियोस और शॉर्ट्स मेरे चैनल पर पड़े हैं, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वो शॉर्ट्स भी चेक करिए। अगर आपको कोई भी प्लांट थोड़ा सा भी उस पर कोई अटैक नज़र आए, जैसे वायरस अटैक नज़र आए, जैसे ये प्लांट अगर आप देखिए तो इसमें थोड़ी सी बीमारी मुझे नज़र आ रही है, ये इसके लीव्स कर्ल हो गए हैं, तो ऐसे प्लांट्स को उखाड़ कर फेंक दीजिए ताकि इसमें अगर कोई वायरल डिजीज़ है तो वो दूसरे प्लांट्स तक ना पहुंचे और आपके बाकी के प्लांट्स बचे रहें। तो होप कि ये Care Tips आपको पसंद आए होंगे। ज़रा सा भी पसंद आए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।